नमस्कार मित्रों, बहुत स्वागत है एक विशेष और रोचक जानकारी के साथ। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. लगभग 20 वर्षों के बाद मैंने अपना सर मुड़ाया है गया जी के पवित्र पावन तीर्थ स्थल पर। ऐसे ही बातों में बच्चों के साथ जब हम बैठे थे तो हमारे जो कैमरा पर्सन श्री प्रदीप मिश्रा जी हैं, चर्चा किया कि गुरुजी इस पे एक कार्यक्रम होना चाहिए कि क्यों बाल मुड़ाया जाता है। तो विषय रोचक था और सामयिक भी, पितृपक्ष चल रहा है। तलाशा थोड़ा बहुत इंटरनेट पे खंगाला, कुछ सामग्री ऐसी नहीं मिली जो विश्वसनीय हो, जिस पे भरोसा किया जा सके और तार्किक हो। तो ऐसे में आपके एस्ट्रो फ्रेंड पीछे कहाँ रह सकते हैं। मस्तिष्क की छठी इंद्रियों को जब हमने खोला तो बहुत सारे तथ्य निकल करके सामने आए और जो मूल तथ्य है इसका, श्राद्ध पर्व पर, पर्व ही है ये, अपने पितरों का पर्व है। श्राद्ध पर्व पर सर मुड़ाने का, बाल छिलाने का, टकला होने का महत्व क्या है। बहुत सारे लोग छिलाते हैं, मुड़ाते हैं, बहुत नहीं मुड़ाते हैं। किसे सही माना जाए, ये जानकारी शेयर करने लायक है। अनिवार्य समझकर इसे शेयर जरूर करिएगा, किसी भी प्लेटफॉर्म पे छोड़िएगा मत। तो मेरा प्रश्न था कि किसे सही माना जाए, जो बाल मुड़ा लिए और उन्हें सही माना जाए जो नहीं मुड़ाए हैं। हर कोई ना मुड़ाए या हर कोई मुड़ाए। फिर जब ऐसी स्थिति आती है तो एक वर्ग उनके लिए भी खड़ा होता है जो नहीं मुड़ाते हैं, और एक वर्ग उनके लिए भी खड़ा होता है जो मुड़ाते हैं। अब दोनों का तर्क समझना है और सही जगह तक पहुंचना है। पहले उन पर ही चर्चा कर लेते हैं कि जो कुछ तर्कों के साथ नहीं मुड़ाते कि ये सब बेकार की चीजें हैं, इससे क्या होता है। ठीक है, क्या होता है।
बहुत कुछ होता है, कुछ भी नहीं होता है। लेकिन इस तर्क को मैं यहां पर एक मान्यता का स्वरूप देकर छोड़ूंगा नहीं। अभी अभी रुके रहिएगा। आपको लग रहा होगा कि एक मान्यता का स्वरूप देकर के आचार्य जी कन्नी काट रहे हैं ना, आऊंगा मैं, मुढ़ाना चाहिए उस पर आऊंगा। ऑब्वियसली हमने मुढ़ाया है तो इसी के पक्ष में हमारे तर्क रहेंगे, ये अंतिम सत्य है। लेकिन वो तर्क आप पर थोपे गए हुए नहीं लगेंगे, वो तर्क समझने योग्य लगेंगे और शायद आज से कुछ लोग अनुकरण भी कर लें। चलिए, हमारे षोडश संस्कारों के मध्य वैज्ञानिक तथ्य की पराकाष्ठा बहुत दैदीप्यमान रही है। कोई भी मान्यता हो, कोई भी हमारा हिंदू धर्म का कोई भी संस्कार हो, गहराई है जिसमें अंतिम संस्कार में ये सारी क्रियाएं आती हैं। दाह संस्कार के साथ जुड़ी हुई जो समस्त क्रियाएं हैं तेरहवीं तक की और उसके बाद अंतिम पिंडदान तक की, वो हमारे संस्कारों का एक उपसंहार है, अंतिम पड़ाव है। खेल यहां पर सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा और शक्तियों का है। जो मृत आत्मा है वो एक शक्ति है, वो एक शक्ति है, ध्यान दीजिएगा। ये अब यहां मजा मजा वाला यहां तर्क शुरू हो चुका है। जो आत्मा है वो एक शक्ति है, एक ऊर्जा पुंज है, जिसके अंदर एक विशेष प्रकार के संस्कार विगत जीवित रहने वाली अवस्था तक के पले हुए हैं, इकट्ठा हुए हैं। वो शक्ति है, उसने एक जीवन जिया है, शरीर छोड़ी है, जो माध्यम था उस माध्यम से निकली है। लेकिन सूक्ष्म प्रज्ञा के रूप में, कार्यों की ऊर्जा के रूप में वो अभी भी ऊर्जान्वित है, वो अभी भी शक्ति के साथ एहसास करा सकती है। सारा खेल यहां पर थोड़ा बहुत डर वाला भी है।
बाल मुड़ाने के प्रति जो एक भाव है वो शोक संवेदना के 60% भाव से ओतप्रोत 40% में वैज्ञानिक तथ्य और थोड़ा सा आत्माओं के वजूद को मानने की बाध्यता है। आइए बताता हूं कैसे बाल क्यों मुड़ाना चाहिए। बालों का संबंध डायरेक्ट आपके लग्न भाव, मतलब आपके जीवन से संबंध, रक्षात्मक भाव, आपका कवच, आपके मस्तिष्क की रक्षा का आवरण, मस्तिष्क को एक सही तापमान में रखने का एक सिस्टम, उससे उस आत्मा का कनेक्शन जो आपके परिवार की आत्मा है वो डायरेक्ट कनेक्टेड रहता है, जिससे उस आत्मा का मोह कहीं ना कहीं हमारे मस्तिष्क से जुड़ा रहता है। जब तक वो मोह एक बार हटेगा नहीं, कनेक्शन कटेगा नहीं, उसकी मुक्ति संभव नहीं होती है। बाल उतरवाने से कनेक्शन कटने के उपरांत मुक्ति संभव हो जाती है और आसान हो जाती है। यह इसका सकारात्मक और सबसे वैज्ञानिक पहलू है। हमने एक आवरण उतारा जिसका उसका संबंध था, हमने उसको अपने से अलग किया, जाओ मुक्त हो जाओ, तर्पण दिए, खिलाए पिलाए और कनेक्शन काटे, जाओ मुक्ति। तर्क पे आइएगा, मुझे नहीं पता है, तर्क है। शनि जकड़ के रखता है, जोड़ के रखता है। बालों का संबंध शनि से बहुत गहरा होता है, बहुत गहरा होता है। काटा, अब लंबा नहीं चलेगा। शनि लंबा चलने का कारक होता है। तो इसका जो मूल सिद्धांत है, फिर वो आत्मा भटकती रहती है, अतृप्ति की अवस्था कुल में, परिवार में बढ़ी रहती है, बनी रहती है।
प्रभाव जुड़ा रहता है आत्माओं का आप लोगों के साथ, बरकत नहीं हो पाती है, वो अपनी वाली चलाती है, तृप्त है, संतुष्ट है, शक्तिशाली है तो कई बार निर्माण भी हो जाता है और जब नहीं रहता है तो फिर विध्वंस का भी कारण बन जाता है। बहुत ज़रूरी है। साठ प्रतिशत शोक संवेदना के निमित्त हमने रखा है कि हम बाल एक श्रृंगार का भी कारक होता है तो हम श्रृंगार त्यागते हैं, हमें दुख है कि आप हमें, हमसे हमारे बीच अब नहीं रहें। आप अपनी शक्तियों का सही जगह इस्तेमाल करें, आप मोक्ष की तरफ बढ़ें, आवागमन से मुक्ति पाएं, मोह माया से कटें, हटें, अब जाएं, हम आपको भूल चुके हैं, आपसे हमारा कोई संबंध नहीं, आप मुक्ति पाइए। यह एक भाव होता है, एक संवेदना है, यह एक संवेदना है। हमने कृतज्ञ भाव से उसका आभार व्यक्त किया, आप जाइए लेकिन मुक्ति पाइए। ना करने पर फैशन और कुछ नहीं, फैशन की आड़ में फिर कुतर्क चलता है कि अरे कुछ नहीं होता है, हम नहीं मानते हैं, इससे क्या होता है, कौन देख रहा है, कुछ नहीं, मेहनत करो, ये करो, वो। Thank you, शुक्रिया, धन्यवाद। हंसते रहिए, पितरों को प्रणाम करिए और मोहब्बत यूं ही बनाए रखिएगा। अभी 28 तारीख वाला एक दिवसीय पिंडदान शेष है, संकल्प लीजिए, बाल मुड़ाइए अपने पितरों के नाम से। श्राद्ध पक्ष में सबको बाल मुड़ाना चाहिए, ये आपके सुख का आधार बन सकता है। आजमा के देखिएगा, तीन दिन बचे हैं, मोहब्बत यूं ही बनाए रखिएगा। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।